तो इसके लिए हमें चाहिए दूद्ध यहाँ पर मैंने 200 दूद्ध लिया है जिनको मैंने पहले गड़म कर लिया है और उसके बाद ठंडा कर लिया है साथ में हमें चाहिए वानिला एसेंस यह मैंने 1 टी स्पून ले लिया है उसके साथ हमें चाहिए डार्क चॉकलेट अभी चॉकलेट के देश है तो उसमें चॉकलेट डालना तो ज़रूरी है तो इसके लिए यहाँ पर मैंने 100 ग्रम डार्क चॉकलेट ले लिया है और जिनको चोटे नृप में काटलिया है अभी किैंक doe कना है तो उस्तरा इस धकन लगा देंगे और स्मूदलीस में लेकर तयार कर लेंगी तो यह की यह लेट हो छके है अब देख लेते हैं यह देखिए चोकलेट मिलक शेक लग रहा है वैसे हैं तो यहाँ पर मैंने 100 ग्रम सूजी ले लिया है तो जितना हमें सूजी लेना है उतना ही हमें चौकलेट लेना है इसमें अभी कड़ाई में एक चमज घी गड़म कर लेंगे आप चाहो तो तेल भी गड़म कर सकते हो साथ में सूजी डाल देंगे और गैस का फ्लेम इसमें मीडियम रखे है की-पनाशी meansतने कि मतलब सूजी जब फ्राइन होनों के फूल जाते हैं तो उसका कलर हलका सा हो जाते हैं और उसके बाद उसे अगर आप जादा वूनते हो तो यह golden और फिर brown बन जाते हैं तो यहाँ पर हमें सुजी को पहले fluffy बनाना है और उसके बाद हलका सा golden color इसके उपर आ जाए तब तक हमें इसे fry करना है तो यहाँ पर आप देख सकते हो सुजी काफी fluffy हो चुके हैं लेकिन इसका color अभी चेंज नहीं हुए है इस टेज में इसमें डाल देंगे चीनी या पर मैंने चार चमल चीनी लिया है आप अपने टेस्ट के हिसाब से ले वैसे भी चॉकलेट में थोड़ी सी चीनी होती है पर यह यहाँ पर मैंने डाक चॉकलेट लिया है तो यह थोड़ी सी करवा बनते है त तो इसे अच्छे से मिला देंगे और इसी के साथ इसे भून के तयार कर लेंगे और यह हो चुके है तो फिर इसमें डाल देंगे चौकलेट और दूद का जो मिक्षर है और इसे डालने के बाद गैस का फ्लेम हाई करतेंगे और हाई करने के बाद इसे कंटिनुवसली से चला और चलाते हुए हमें इसे पूरी तरह से सुखा लेना है तो यहां पर अब देख सकते हो यह काफी सूख गये है अब इसे और ज्यादा सुखाना है गैस कल फे फ्लेम हाई रख के ही इसे करना है अगर आप फ्लेम लो कर दोगे तो इसे काफी टाइम लगेगी और यह अची त करने के बाद इसे कंटीनूसली चलाते हुए थोड़ा और सुखा लेंगे तो यह देखिए यह तो हलवा बनके तैयार हो गये है गैस का फ्लेम अभी आफ कर देंगे क्योंकि यह जितना ठंडा होते जाएंगे और ज्यादा सूखते जाएंगे तो गैस का फ्लेम आफ कर दे काजू काजू डालने के बाद इसे मिक्स कर देंगे आप चाहो तो इसमें कोई भी ड्राइफ फ्रूट्स एड़ कर सकते हु लेकिन मैंने यहाँ पर काजू और सिंपली आमन डाला है हमें यहाँ पर तो इसके बाद थोड़ी Sere Defenderनी के लिए थो यह जो रिशिपी है इसे आप ठंड़ा भा सकते हो गडम भी खा सकते हो तोनों ही स्टेज में ये बहुत अच्छे लगते हैं लेकिन मैं मीडियम गडम रखना ही पसंद करती हूं क्योंकि इसके बाध हमें इस में थोरी सी चोकलेट डालना है तो अगर बहुत गडम हो avent तो चौकलेट तुरंद मिल्ट हो जाते हैं तो मजा नहीं आते हैं तो इसके लिए मैं इसे हलका सा ठंडा कर लेती हूं और सर्फ करने के लिए क्या करती हूं एक बावल में इसे निकाल देंगे और उसके बाद उपर से थोड़ी सी चौकलेट ढाल देंगे यहां पर मैंने थ सजाकर सर्फ कर देंगे यहां पर चॉकलेट मैंने इसलिए डाला है कि बच्चों को मुझे चॉकलेट आते हैं तो उन्हें बहुत मज़ा आता है इसे खाने में वैसे भी यह बहुत ज्यादा टीस्टी बनते हैं घर पोर आप इसे एक बार जरूर ट्राइकर करके देखें तो प्लीज मेरी चैनल को सब्सक्राइब करें बेल बटन को दबाएं और यही रेसिपी अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें तो चलिए फ्रेट्स फिर मिलेंगे एक और नही रेसिपी के साथ